हेलो फ्रेंड्स, एक नई रेसिपी के साथ मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बहुत ही कलरफुल, टेस्टी और हेल्दी रेसिपी बनाने वाले हैं, तो उसके लिए आप वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। तो चलिए कुछ नया सीखते हैं। तो आज हम बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और colorful recipe बनाने वाले हैं। तो उसके लिए मैंने ये पाँच स्लाइसेस ब्रेड के ले लिए हैं, इनको इस तरह से तोड़ देंगे। उसके बाद पाँच से छः चम्मच जितने में आपके ब्रेड अच्छे सॉफ्ट हो जाएं उतने दूध का इस्तेमाल कर लेंगे। ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर का दूध है, पहले से बॉयल किया हुआ। तो इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम एक कप के लगभग सूजी डालेंगे। ये हंड्रेड ग्राम सूजी है। तो आप जितने ब्रेड लें तो सूजी की क्वांटिटी भी उसी अनुसार लेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और 10 से 15 मिनट के लिए ढक कर रख देंगे ताकि जो सूजी हमने इस्तेमाल किया है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद हम इसे चेक करेंगे। तो एक बार चेक कर लेते हैं। ये जो हमारे सूजी और ब्रेड है इनकी कंसिस्टेंसी हमें डो जैसी चाहिए, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा टाइट लगे तो इस टाइम पे एक से दो चम्मच दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। पर ये देखिए, ये एकदम डो जैसा परफेक्ट हो चुका है। तो अब मैंने इसमें बिल्कुल भी दोबारा दूध का इस्तेमाल नहीं किया। अब इसमें ये अपने पसंद अनुसार ये कुछ सब्जियां डालेंगे, क्योंकि हम इसे हेल्दी वे में बना रहे हैं और बहुत ही सब्जियां इसके अंदर टेस्टी भी लगती हैं। तो मैंने लिया है फ्रोजन कॉर्न है, स्वीट कॉर्न, गाजर, प्याज और ये तीन कलर वाले शिमला मिर्च। आपके पास अगर ये अवेलेबल नहीं है तो आप इनकी जगह बीन्स ले सकते हैं या और भी बहुत सारी सब्जियां हैं। ब्रोकली है तो आप ब्रोकली का सीज़न है तो वो ले लें, तो आपकी चॉइस है सब्जियों की। अब इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे और एक चम्मच के लगभग ओरिगेनो, एक चम्मच चिल्ली फ्लेक्स और एक छोटा चम्मच हम काली मिर्च का और एक हरी मिर्च। हरी मिर्च आपकी चॉइस है, अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। अब इसे हम ऐसे डो जैसी कंसिस्टेंसी में लगाकर तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये मेरे थोड़े से कॉर्न बच रहे थे तो मैंने इनको एक्स्ट्रा डाल दिया है, तो ये एक्स्ट्रा हो गए हैं तो इसलिए थोड़ा सा बाहर निकल रहे हैं। तो ये फ्राई करने में भी कुछ अलग हुए थे, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें। सब्जियां जो हैं वो आप क्वांटिटी के अनुसार ही लें, एक्स्ट्रा ज़्यादा बिल्कुल भी मत लें। अब इसे हम इस तरह से प्लेट में उल्टा करके थोड़ा सा ऑयल डालकर इन्हें फैला लेंगे। ये देखिए, ये हाफ इंच के लगभग थिकनेस है इसकी और इसे हम इस तरह से स्क्वायर फैला लेंगे। बड़े ही आसानी से ये हाथ से हम इसे फैला सकते हैं और इसे रेस्ट करने देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, तुरंत ही हम इसे कट कर सकते हैं। तो मैंने आज इसे रेड ट्रायंगल पीसेस में कट किया है। आप अपनी पसंद अनुसार ट्रायंगल या स्क्वायर जैसा भी शेप देना चाहें दे सकते हैं। फ्रेंड्स, ये बहुत ही कलरफुल और टेस्टी और साथ में हेल्दी रेसिपी है।
आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, ये एकदम यूनिक recipe है, बच्चों को, बड़ों को, सबको पसंद आने वाली है। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में, सुबह के नाश्ते में या शाम के स्नैक्स में, जैसे भी आप इसे चाहें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज इसे मैंने सेलो फ्राई किया है, आप इसको ओवन में बेक कर सकते हैं या आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। अगर आपके ये पीसेस ज़्यादा क्वांटिटी में बन गए हैं तो आप इन्हें एयर टाइट कंटेनर में भरकर फ्रीजर में डाल दें और दूसरे या तीसरे दिन भी इन्हें फ्राई कर सकते हैं। ये जल्दी से ख़राब भी नहीं होते, तो आप इसे प्रिजर्व भी कर सकते हैं एक से दो दिन के लिए। और जब आपके घर में कोई मेहमान आए तो आप इन्हें तुरंत सेलो फ्राई करके या डीप फ्राई करके दे सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो फ्लेम हम इसे मीडियम टू हाई रखेंगे और इन्हें इस तरह गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं जैसा कि बता रही थी कि आप मैंने कॉर्न की क्वांटिटी थोड़ा बढ़ा दिया था तो वही कॉर्न निकले हैं, तो आप इस चीज़ का भी ध्यान रखें। अब इनकी प्लेटिंग कर लेते हैं फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं ये देखने में ही एकदम बहुत ही ज़्यादा क्रंची दिख रहे हैं, खाने में भी इनका टेस्ट एकदम अलग हटके है। फटाफट से बनने वाली recipe है, आपको बिल्कुल भी झंझट करने की ज़रूरत नहीं है। आपके पास घर में जो सब्जियां अवेलेबल हैं आप उन्हें डालें और फटाफट से इस नाश्ते को बनाएं। आज मैंने इसे केचप और हरे धनिए पुदीने की दही वाली जो चटनी होती है, इसका वीडियो भी मैंने आप चैनल में अपलोड किया हुआ है, तो आप वहां से देख लें। अगर आपको आती है तो आप फटाफट से इस चटनी को और इस नाश्ते को बनाएं, अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करें। recipe पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you.